महाराष्ट्र के सियासी गलियारे में हर रोज एक नया मोड़ आ रहा है। एक तरफ शिवसेना के आंतरिक मुद्दे अभी खत्म होने का नाम नहीं ले रहे और मुख्यमंत्री eknath shinde ने नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी बना दी है। इसमें दिलचस्प बात है कि नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी के अध्यक्ष Uddhav Thackeray को बनाया गया है, जबकि शिंदे ने खुद प्रमुख नेता का पदभार संभाला है। वहीं शिवसेना के 19 में से 14 loksabha सांसदों के शिंदे गुट के साथ जाने की आशंका जताई जा रही है। वहीं शिवसेना के पुराने और कद्दावर नेता रहे रामदास कदम ने भी पार्टी के नेता पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद शिवसेना ने उन्हें पार्टी से निकाले जाने का ऐलान कर दिया। शिवसेना अध्यक्ष Uddhav Thackeray ने राम कदम और पूर्व सांसद आनंद राव अडसूल को पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के आरोप में पार्टी से बर्खास्त कर दिया। Eknath Shinde ने अपने गुट के विधायकों के साथ बैठक की। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो बैठक में शिवसेना के 14 सांसदों ने भी ऑनलाइन तरीके से इसमें हिस्सा लिया और इसी बैठक में eknath shinde ने Uddhav Thackeray के नेतृत्व वाली शिवसेना के कार्यकारिणी को बर्खास्त करके उसकी जगह अपनी नई कार्यकारिणी बनाने का ऐलान किया। आपको बता दें, इन सिलसिलेवार घटनाओं के बाद सीएम शिंदे दिल्ली के लिए रवाना हुए, जहां उनका BJP के बड़े नेताओं से मुलाकात करने का प्लान है।